उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का जो विज्ञापन था, विज्ञापन संख्या अट्ठारह पाँच दो हज़ार सोलह, सीधी भर्ती जो आपकी अनुदेशक उत्तर प्रदेश आईटीआई के लिए जो अनुदेशक भर्ती थी, अनुदेशक लोहा कला के कुल थर्टी वन पदों के लिए जो भर्ती थी, उसका जो interview डेट था वो जारी हो गया है और उसका जो कट ऑफ था वो भी जारी हो चुका है। तो इसका जो interview डेट है वो इक्कीस बार इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस है, मतलब 21 दिसंबर 2022 है और इसमें 79 लोगों को interview के लिए बुलाया गया है, जिसमें प्रथम पाली में 40 लोगों को और सेकंड पाली में आपके 39 लोगों को बुलाया गया है। तो ऐसे जो भी अभ्यर्थी हैं जो आपके अनारक्षित मतलब जनरल कैटेगरी में है, उनका 65.64 कट ऑफ रखा गया है और अनुसूचित जनजाति के लिए 57 रखा गया है और अनपिछड़ा वर्ग के लिए 65.64 cut off cut off रखा गया है। और महिला और भूतपूर्व सैनिक जो है वो अपने अपने जो भी उनका मेन कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग उनको आरक्षण दिया जाएगा। तो ऐसे जो भी अभ्यर्थी हैं जिन्होंने इसका फॉर्म भरा हुआ था, ये उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण सूचना है। तो वो लोग क्या कर सकते हैं, वो लोग अपना जो interview letter डाउनलोड करने का प्रोसेस है वो स्टार्ट कर सकते हैं। और interview letter डाउनलोड करने के लिए जो भी चयनित अभ्यर्थी हैं जो इस कट इस कट ऑफ के अंदर आते हैं, या वो क्या कर सकते हैं, वो interview सेक्शन पे जाके यूपीपीएससी की वेबसाइट पे, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, साठ रुपये का शुल्क पेमेंट कर सकते हैं। जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए साठ रुपये का शुल्क रखा गया है और एससी एसटी के लिए बीस रुपये का रखा गया है। और जो अगर विकलांग अभ्यर्थी हैं उनके लिए कोई शुल्क नहीं है। वो आपकी U P triple S C dot G O V dot in पर जाके या हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके अपना interview letter डाउनलोड कर सकते हैं। और जो interview की तिथि रखी गई है वो इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस रखी गई है। आपको इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस को अपने सभी मूल दस्तावेजों व उनकी फ़ोटोकॉपी के साथ जाना है। आपका साक्षात्कार व डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उसी दिन किया जाएगा और अगर आपके डॉक्यूमेंट नहीं सही पाए जाते हैं तो आपको interview देने का मौका नहीं मिलेगा। और ऐसे ऐसे अभ्यर्थी जो इस कट ऑफ के अंदर आते हैं लेकिन उनका नाम उस सूची में नहीं है interview के लिए, तो ऐसे अभ्यर्थियों को सत्रह बारह दो हज़ार बाईस से पहले आपका जो आयोग की जो ऑफिस है उसमें जाके अपन पत्राचार करना होगा और अपने सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ जाना होगा, तो उनका नाम इसमें लिस्ट में ऐड कर लिया जाएगा और 21 तारीख को उनका interview कंडक्ट हो सकता है। लेकिन सत्रह बारह दो हज़ार बाईस को पाँच बजे से पहले अगर आप पहुंचते हैं उसी केस में आपको इसका मौका दिया जाएगा, वरना आपको इसका मौका नहीं दिया जाएगा। तो ऐसे जो भी प्रशिक्षार्थी हैं जिन्होंने लोहा कला के लिए आवेदन किया हुआ था, तो ये उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। और इससे रिलेटेड सभी जानकारियों के लिए या अनुदेशक भर्ती से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना करें। और हमारे टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम और फेसबुक पर और ट्विटर पर अति आवश्यक रूप से संपर्क बनाए रखें, जिससे कि आप किसी भी अपडेट को मिस ना कर सकें। Thank you, धन्यवाद।